वड़ा प्रधार मोधी नी आगेवानी मा लॉक्डाउन ने लईने बैठक करवा मा उचे अपने जणावी दी किया बैठक मा आमित शाप यूश गोईल आने कैबिनेट सेकरेटरी हाजर रहा छे हाल अपने जणावी दी किया बैठक त्यां चाली रही छे 3G में बाद लॉक्डाउन नी स्ट्रेटेजी आखरे शू रहा छे तेने लईने आउचिसतर ये बैठक चाली रही छे आगडनी रण नीती शू रहा छे तेने लईने बैठक करवा मा आवी रही छे साथ अलकेम जे तिमनों निवास चे तिया बैठक करवा मा आवी रही चे लोकल यान मार्ग उपर उच्चेस तर ये बैठक छे हाल आपने जनावी देए के अहीं तमाम जे मिनिस्टर्स चे ते पहुंचिया चे अमिच्छाप युष गोल कैबिनेट सेकरेटरी पन बैठक मा ह जर त्रीजी में बाद हावे तेनी अवधी पूर्ण थवाई चे अजे पहली में चे अने हावे मात्र बे दिवस्तों समय बाकी छे आखरे देशनी स्थिती शूँ छे अने कया-कया राज्यों मा लॉकडाउन नी असर राखवा मा उशे सूँ तिमने जोनेशन करवा मा चे अनुसार लॉकडाउन ने शूर रण नी ती हावे राज्य सरकार अने केंद्र सरकार बनने तालमेल मा उवी ने बनावे शे तिना उपर हाल नजर छे महत्वनी वाच छे के थोड़िक मिनिटो पहला जे सेंट्रल गवर्मेंट तरफ थी एक लिस्ट जारी करवा मा आवी जितला पन जिल्लाओ छे देशना राज्यना तमाम जे जिल्लाओ छे तेने पन जोन वाइस डिवाइड करवा मा आवे आचे त्यानी जे हाल नी स्थिती है कब तक वो खतम होगी और किस बारे में क्या एजिंडा इस मीटिंग का मुखित और पर रजनीश देखिए एजिंडा तो अन्दाजा इसी बात का लगाया जा रहा है चुकि तीन तारीक तक पुरे देश में लॉकडाउन है और सिर्फ दो दिन दा समय बचा है तो आगे सरकार की रणनीथी क्या हो सकती है आगे सरकार इस दिशा में क्या कदम उठा सकती है उसी को लेकर ये बैठक चल रही है और बड़ी बात यह है कि इस बैठक में अग्री मंतरी रक्षा मंतरी जो सेना के प्रमुक्ष है उनके अलावा रेल मंतरी को भी खासवर पर बुलाए गया है रेलवे आज के ट्रांस्पोटेशन कम्मिनिकेशन और जो पैसेंजर सर्विस है उसको लेकर लगातार मांग उठ रही है और देश के कई राज्यों में जो लोग फंसे हुए हैं उनको एक जगा से इसके जगा ले जाने की बातें भी सामने आ रही है और आज तेलंगाना से रांची के लिए एक स्पेशल ट्रेन भी चलाया गया है तो यह माना जा रहा है कि आज की बैठक में इस विशह पर भी कर्चा की वैगी और सबसे बड़ी बात यही है कि पीन कारीश के बाद सरकार की स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है क्या लोग डाउन को आगे